सो हेलो गाइस, अब अपन लोग जानते ही हैं कि ऐसे काफ़ी सारे कॉमिक बुक कैरेक्टर्स एग्जिस्ट करते हैं जो रियलिटी मैनिपुलेशन परफॉर्म कर सकते हैं। भले ही मैटर को चेंज करके किसी नई चीज़ को शेप दिया जाए या फिर आउट ऑफ नथिंगनेस से किसी नए चीज़ को क्रिएट किया जाए। कैरेक्टर्स काफ़ी सारे डिफरेंट डिफरेंट एग्जिस्ट करते हैं कॉमिक बुक्स के अंदर जो रियलिटी अल्टरनेशन परफॉर्म कर सकते हैं, भले ही वो किसी स्मॉल स्केल पे हो या फिर किसी इन्फानाइट स्केल पे। और मैंने ऑलरेडी उन सुपर हीरोज़ के ऊपर वीडियो बना रखी है जो रियलिटी को मैनिपुलेट कर सकते हैं, बट आज की इस वीडियो में अपन कुछ विलन्स के ऊपर नजर डालेंगे। आज की इस वीडियो में मैं मार्वल और डीसी के 10 ऐसे Supervillains की बात करने वाला हूं जो रियलिटी को मैनिपुलेट कर सकते हैं। नाउ डेफिनेटली ऐसे काफ़ी सारे कैरेक्टर्स हैं, काफ़ी सारे स्पेसिफिकली कॉस्मिक कैरेक्टर्स हैं जो रियलिटी को मैनिपुलेट कर सकते हैं, जिन सभी को मैं इस लिस्ट में इंक्लूड नहीं कर सकता था, but I still try to include some of the known and unknown characters. और हाँ, ये वीडियो एक रैंडम रैंकिंग वीडियो होने वाली है, तो रैंकिंग को ज़्यादा सीरियसली मत लेना। अब without wasting any more time चलिए शुरू कर लेते हैं आज के अमेजिंग वीडियो को। नंबर 10, आकेनाथन। आकेनाथन बेसिकली हमें एक इजिप्शियन रूलर देखने को मिला था जिसे उसकी पावर्स सेलेस्टियल ऑर्डर से मिली थी to be one of the representations of heart of the universe, जहां heart of the universe Marvel comics के सबसे पावरफुल आर्टिफैक्ट्स में से एक निकल के आता है। But since Akhenaten basically Egyptian gods से कर्स्ड था, तो इसी वजह से it took him an entire century to master that power. But उसके बाद वो एक नाई ऑमनीपोटेंट बीइंग बन गया, जिसकी वजह से उसके पास नियरली काफ़ी सारी इन्फिनाइट लेवल ऑफ पावर्स आ गई और उन्हीं में से एक निकल के आती है रियलिटी मैनिपुलेशन, जहां आकेनाथन मैटर को और एनर्जी को साथ ही साथ रियलिटी को भी कॉस्मिक स्केल पे मैनिपुलेट कर सकता था। और उस बेसिस से अगर देखा जाए तो he is one of the obscure character जो कह सकते हो कि रियलिटी मैनिपुलेशन परफॉर्म करते हुए हमें नजर आए हैं कॉमिक बुक हिस्ट्री के अंदर। नंबर 9, एक्लिप्सो। एक्लिप्सो हमें गॉड के रैथ का ओरिजिनल पर्सोनिफिकेशन देखने को मिला था, but then he betrayed him and became the agent of chaos, जिसके बेसिस से अगर देखा जाए तो एक्लिप्सो को उसके बाद एक ब्लैक डायमंड में कुछ मैजिक के साथ जो है ट्रैप कर दिया गया, बट उसने ब्लैक डायमंड से खुद को कई बार आज़ाद करके दिखाया है और जस्टिस लीग और स्पेसिफिकली अर्थ के हीरोज़ के लिए खुद को एक काफ़ी बड़ा थ्रेट बन के भी दिखाया है, जिसके साथ साथ his divine empowerment allows him to warp reality on a great scale, जिसकी वजह से ही एक्लिप्सो कह सकते हो कि गॉड लाइक एबिलिटीज़ पजेस करता है। ऑल्दो उसकी पावर पे रिस्ट्रिक्शंस हैं, बट वो फिर भी रियलिटी को मैनिपुलेट कर सकता है, मैटर के साथ छिड़खानी कर सकता है, और इसी वजह से वो कॉन्स्टेंटली डीसी के काफ़ी सारे super heroes specifically Justice League को कह सकते हो कि परेशान करते रहता है to restore all of his previous capabilities and end the world. Number 8, Dormammu. Dormammu हमें एक काफ़ी पावरफुल मैजिकल बीइंग देखने को मिला है, एक डेमोनिक एंटिटी देखने को मिला है जो डार्क डायमेंशन का रूलर है। और अगर देखा जाए तो he is a being of immense mystical power जो कॉन्स्टेंटली डिफरेंट डायमेंशंस और यूनिवर्सेस को कॉन्कर करने की कोशिश करता रहता है ताकि वो खुद को और भी ज़्यादा पावरफुल बना सके। और उसी के वजह से वो काफ़ी सारे मिस्टिकल एनर्जीज़ को भी मैनिपुलेट कर सकता है, मैजिक को भी मैनिपुलेट कर सकता है, जो चीज़ उसे रियलिटी वॉर्पिंग की एबिलिटी भी कह सकते हो कि ग्रांट कर देती है। एंड इसी वजह से डोरमामू अपने विल के बलबूते पे कह सकते हो कि रियलिटी के साथ छेड़खानी कर सकता है, specially in his dark dimension, जहां अपने डार्क डायमेंशन के अंदर, अपने रियल्म के अंदर डोरमामू को डिफीट कर पाना नियरली इम्पॉसिबल है, जहां वो अपने डायमेंशन के अंदर इवन कॉस्मिक डिएटीज़ को भी अफेक्ट कर सकता है with his reality warping powers, which is just insane. Number seven, Mister Mind. Mister Mind हमें एक वेनेसियन देखने को मिला है, यानी कि वो बिलोंग करता है वीनस से, वो वीनस का एक काइंड ऑफ कैटरपिलर है। And despite his worm like structure वो हमें डीसी कॉमिक्स के सबसे पावरफुल टेलीपैथ्स में से एक देखने को मिला है, जिसके पास काफ़ी सारी मिस्टिकल एबिलिटीज़ भी मौजूद हैं और टेलीपैथिक एबिलिटीज़ भी मौजूद हैं। बट अनलाइक डोरमामू, उसे उसकी मिस्टिकल एबिलिटीज़ की वजह से रियलिटी वॉर्पिंग की पावर्स नहीं मिलती है। In one of his transformation basically एक नए मल्टीवर्स की क्रिएशन की वजह से कह सकते हो कि उसे भी इफेक्टिवली न्यू पावर्स मिली, जिसकी वजह से जब वो अपने ककून से आज़ाद हुआ तो वो हाइपरफ्लाई नाम के एक नए बीइंग में कन्वर्ट हो गया, जिसके बाद मिस्टर माइंड की टेलीपैथिक एबिलिटीज़ इतनी ज़्यादा इंक्रीज हो गई कि वो रियलिटी को भी यूनिवर्सल स्केल पे मैनिपुलेट कर सकता था और फिर वो हमें यूनिवर्सल थ्रेट देखने को मिला। और उस बेसिस से अगर देखा जाए तो मिस्टर माइंड यूँ तो एक बहुत ही ज़्यादा पावरफुल कह सकते हो कि थ्रेट नहीं है, still he is a really powerful telepath, but अपने हाइपरफ्लाई ट्रांसफॉर्मेशन में जाने के बाद वो रियलिटी को भी मैनिपुलेट कर सकता है। Number six, Mad Jim Jasper. Mad Jim Jasper हमें एक ब्रिटिश पॉलिटिशियन देखने को मिला था जो एक पॉइंट पे यूके का प्राइम मिनिस्टर भी रह चुका है। But here's the catch, he was also one of the most powerful mutant to ever exist, जिसने अपनी आइडेंटिटी छुपाई रखी। और चीज़ें यहाँ पे ये निकल के आती है कि मैड जिम जैस्पर की एक्चुअल एबिलिटी ही ये हमें देखने को मिली थी कि वो रियलिटी को मैनिपुलेट कर सकता था। रियलिटी अल्टरनेशन ही उसकी म्यूटेंट एबिलिटी निकल के आती है, जहां वो एनर्जी को सब एटॉमिक लेवल पे कह सकते हो कि चेंज करके रियलिटी को मैनिपुलेट करना सीख जाता है। And as long as there is existing matter और energy, he can alter reality on an omniversal scale, जिसका मतलब ये निकल के आता है कि मैड जिम जैस्पर ना ही सिर्फ इस लिस्ट के सबसे पावरफुल रियलिटी वॉर्पर्स में से एक है, बट साथ ही साथ मैड जिम जैस्पर हमें इस लिस्ट के सबसे पावरफुल कैरेक्टर्स में से भी एक देखने को मिला है। Number five, Darkseid. Darkseid हमें डीसी कॉमिक्स के सबसे पॉपुलर और सबसे डेडली विलन्स में से एक देखने को मिला है, जो अपोकलिप्स का रूलर है और the literal god of evil निकल के आता है। Yet his true self exist in sphere of God outside the DC multiverse alongside with the other higher dimensional gods. और अगर देखा जाए तो उसी बेसिस से सिंस डार्क साइड जो है टाइम और स्पेस को ट्रांसेंड करता है तो उसके पास काफ़ी सारी एबिलिटीज़ मौजूद हैं and reality manipulation is just mere one of them, जहां उसका प्रेजेंस अलोन ही स्पेस और टाइम को चेंज कर सकता है और रियलिटी को उसके विल के बेसिस पे बेंड कर सकता है। जिस बेसिस से अगर देखा जाए तो डार्क साइड एक अनडाउटेबली बहुत ही ज़्यादा पावरफुल कैरेक्टर है, जो अपने ट्रू फॉर्म में कह सकते हो कि हमें काफ़ी सारे कॉस्मिक एंटिटीज़ को भी पीछे छोड़ते हुए नजर आया है। Plus he is the left hand of the great darkness itself, the fist that destroys, which does make sense too.
Number four, Marquis of Death. Marquis of Death हमें बेसिकली अपने रियलिटी का एक अल्टरनेट रियलिटी का एक लौता म्यूटेंट देखने को मिला था, जिसके रिजल्ट के वजह से वो बहुत ही ज़्यादा हमें पावरफुल देखने को मिला है और इसी वजह से वो भी काफ़ी सारी डिफरेंट एबिलिटीज़ परफॉर्म कर सकता था, जहां वो सेंचुरीज लगाता है, मल्टीवर्स में ट्रैवल करता है और बेसिकली उसे टीयर अपार्ट करने की कोशिश करता है। And one of his major abilities was reality manipulation, जो हाँ वो रियलिटी को मल्टीवर्सल स्केल पे मैनिपुलेट कर सकता था, which allows him to create anything out of nothing, which is simply insane. और उसी बेसिस से अगर देखा जाए तो मार्केस ऑफ डेथ हमें एक ट्रूली इविल एंटिटी देखने को मिला था। Even beings like Eternity were afraid of him, क्योंकि उसकी पावर इतनी ज़्यादा टेरिफाइंग थी और इसी वजह से वो कॉन्स्टेंटली डायमेंशन में ट्रैवल करके रियलिटी को अपने हिसाब से चेंज करता था, प्यूपल्स खुद के क्रिएट करता था और उन्हें जो है मल्टीवर्स में छोड़ देता था until he died. Number three, Mister Mxyzptlk. Now we all know Mister Mxyzptlk DC Comics के सबसे पावरफुल विलन्स में से एक है, जो फिफ्थ डायमेंशन का एक इम्प निकल के आता है, जो हमें वर्चुअली ऑमनीपोटेंट देखने को मिला है, which means he can do anything imaginable. और उस बेसिस से अगर देखा जाए तो मिस्टर मिसफ्लिक किसी भी चीज़ को ईजिली मैनिपुलेट कर सकता है, matter manipulation, energy manipulation, space time manipulation, और इस सब के साथ उसे रियलिटी मैनिपुलेशन की कैपेबिलिटी भी मिल जाती है on a higher dimensional level. जिस बेसिस से अगर देखा जाए तो उसी चीज़ की मदद से मिस्टर मिसफ्लिक कह सकते हो कि कॉन्स्टेंटली डीसी के मेन मल्टीवर्स में एंटर करता है, रियलिटी के साथ छेड़खानी कॉन्स्टेंटली करता रहता है और उसका फेवरेट कह सकते हो कि काम निकल के आता है सुपरमैन को तंग करना, जिसके साथ साथ वो कॉन्स्टेंटली कई बार हायर डायमेंशनल बीइंग्स के साथ भी लड़ता रहता है और वही चीज़ उसे एक बहुत ही ज़्यादा टेरिफाइंग बीइंग बना देती है, जिसके लिए रियलिटी मैनिपुलेशन कह सकते हो कि एक मियर थॉट की चीज़ है। Number two, Onslaught. ऑनस्लॉट हमें एक सेंटिएंट सायोनिक एंटिटी देखने को मिला था, created from the consciousness of Professor X and Magneto, जहां प्रोफेसर एक्स और मैग्नीटो दोनों ही काफ़ी पावरफुल कह सकते हो कि म्यूटेंट्स हैं और उनकी एबिलिटीज़ को अगर कंबाइन कर दिया जाए तो ऑनस्लॉट हमारा रिजल्ट निकल के आता है। लेकिन इसके साथ साथ वो म्यूटेंट ग्रीफ और कह सकते हो कि एंगर का हमें फिजिकल रिप्रेजेंटेशन भी देखने को मिला था, जिसकी वजह से ही उसके पास ये एबिलिटी थी कि वो दूसरे म्यूटेंट्स की पावर्स को एब्जॉर्ब कर सकता था और इसी वजह से वो फ्रैंकलिन रिचर्ड्स और नेट ग्रे जैसे म्यूटेंट्स की एबिलिटीज़ को भी एब्जॉर्ब कर लेता है, जिसके बाद उसे रियलिटी मैनिपुलेशन की पावर भी मिल जाती है, potentially on a cosmic scale, जो चीज़ ऑनस्लॉट को एक काफ़ी ज़्यादा कूल कॉन्सेप्ट लेकिन साथ ही साथ मार्वल कॉमिक्स के सबसे टेरिफाइंग विलन्स में से एक बना के रखती है, where he was even able to create a second sun out of nothing, which is just crazy. Number one, Sienar. Sienar हमें डीसी कॉमिक्स के अंदर प्रेजेंस के सबसे पहले क्रिएशंस में से एक देखने को मिला था, जहां उसे गॉड का आर्किटेक्ट बताया गया है, जिसने गॉड के कह सकते हो कि कॉस्मोस क्रिएशन में मदद की थी। But when God left him, basically Sienar rebel कर देता है गॉड के अगेंस्ट, जिसकी वजह से एक काफ़ी बड़ी वॉर होती है और उसके रिजल्ट में साइनार को एक नेमलेस बीइंग बना दिया जाता है, उसे डी पावर कर दिया जाता है, जिसके बाद वो कॉन्स्टेंटली गॉड की इन्फिनाइट पावर को अचीव करने की कोशिश करता है।
नौ ये चीज़ ऑब्वियस निकल के आती है कि साइनार के पास इवेंचुअली स्टार्टिंग में कह सकते हो कि गॉड लाइक एबिलिटीज़ मौजूद थी and reality manipulation was simply one of them. But उसके बावजूद भी, डीपावर्ड होने के बावजूद भी साइनार हमें एक रेजिंग इविल एंटिटी देखने को मिला था, जिसके वजह से वो अभी भी एक नाय ऑमनीपोटेंट बीइंग था जो काफ़ी सारे कॉस्मिक एंटिटीज़ के कंपैरिजन में सुपीरियर निकल के आता है। और वो सिंपली इतना ज़्यादा पावरफुल था कि वो बड़े-बड़े थ्रेट्स के साथ कह सकते हो कि अंजाम नहीं लेता, उनके साथ इंटरफीयर नहीं करता, और उसके बावजूद भी वो रियलिटी को इतने ज़्यादा हेवली मैनिपुलेट कर सकता था कि इन सभी इवेंट्स होने के बावजूद भी वो खुद के पीपल्स क्रिएट करता, लोगों को मैनिपुलेट करता, all that so that he can take his revenge, which makes him a really obscure character from the DC Cosmos who can manipulate reality on a huge scale. So guys, ये थी वीडियो कुछ ऐसे Supervillains को लेके जो रियलिटी को मैनिपुलेट कर सकते हैं। अगेन ऐसे काफ़ी सारे अनगिनत कैरेक्टर्स हैं जिन्हें और मैं इस लिस्ट में इंक्लूड कर सकता था, बट या अगर तुम्हें वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को अपना थम्स अप देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना, चैनल पे इनकेस अगर कहीं से भी नया है तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब भी कर लेना। मैं मिलूंगा तुमसे जल्दी ऐसी किसी नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, stay tuned, StaY Awesome.